Hello friends, welcome to my channel study with Ankita. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Saheen Bagh protests के बारे में। ये प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किए गए थे शाहीन बाग लोकेलिटी जो थी साउथ ईस्ट दिल्ली में है, वहाँ की वोमेंस के द्वारा। ये प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किए गए थे जब सी ए बिल आया था, यानी कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था, उसके विरुद्ध में ये जो प्रोटेस्ट थे ऑर्गेनाइज किए गए थे। वैसे जो सी ए बिल था उसके ऊपर काफ़ी प्रोटेस्ट हुए थे पूरे इंडिया भर में, बट जो शाहीन बाग का प्रोटेस्ट था वो काफ़ी फेमस हुआ था, क्योंकि सबसे पहले तो ये प्रोटेस्ट शुरू हुआ था चौदह दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को और ये प्रोटेस्ट ख़त्म हुआ था चौबीस मार्च दो हज़ार बीस को। चौबीस मार्च दो हज़ार बीस को आपको पता होगा हमारे देश में लॉकडाउन लग गया था तेईस मार्च को, इसके बाद ही ये प्रोटेस्ट ख़त्म किया गया था। और सबसे बात ज़रूरी बात ये जो इसमें महिलाएं थी सा, सारी की सारी जिन्होंने जो प्रोटेस्ट में हिस्सा लिया था, और ये मुस्लिम महिलाएं थी, और ये जो महिलाएं थी इनकी जो एज थी वो थी पचास साठ के पास एज थी। और ये एक लोकेलिटी है शाहीन बाग जो कि साउथ ईस्ट दिल्ली में स्थित है। इसकी वजह से क्या होता है इस प्रोटेस्ट की वजह से कि जो वहाँ पे उन्होंने उनकी जो रोड थी उन्होंने इस रोड को ब्लॉक कर दिया गया था, जिसकी वजह से क्या हुआ था जो व्हीकल्स की आवाजाही को काफ़ी दिक्कत हुई थी और साथ में जो डेली कम्यूटर्स थे यानी कि जो डेली आना जाना रहता था लोगों का, उनको भी काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ा था। और अगर बात करें हम अल्टरनेटिव रूट्स की, उसमें क्या था बहुत ज़्यादा टाइम लगता था और साथ में ट्रैफिक की वजह से एक दो घंटे एक्स्ट्रा लग जाते थे। और आपको पता होगा अभी भी हमारे देश में फार्मर्स प्रोटेस्ट वगैरह चल रहे हैं। फार्मर्स भी क्या कर रहे हैं, जो हाईवेज हैं, रोड्स हैं, ट्रेन की पटरियाँ हैं, उनके ऊपर बैठे हैं और, और जो प्रोटेस्ट हैं अपना कर रहे हैं। तो अब supreme court के सामने दो क्वेश्चन मेन थे कि अगर हम बात करें प्रोटेस्ट की है तो हमारा ये राइट टू प्रोटेस्ट एक फंडामेंटल राइट है कि हम सरकार के खिलाफ अपना जो प्रदर्शन है, अगर हमें कोई उनका बिल है, कोई एक्ट है पसंद नहीं आया, हम उसके खिलाफ प्रोटेस्ट कर सकते हैं। बट ये प्रोटेस्ट क्या हम जो Public places हैं उन्हें ऑक्यूपाई करके प्रोटेस्ट कर सकते हैं, और साथ में कि अगर प्रोटेस्ट हम करना चाहते हैं तो हमें कहाँ पे और कब तक करना चाहिए ये प्रोटेस्ट, कब और कैसे करना चाहिए। तो ये बात supreme court के सामने चैलेंज थी। तो supreme court ने अपने verdict में ये कहा है कि जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था वो एक तरह से जो प्रोटेस्ट हुआ था वहाँ पे वो एक्सेप्टेबल नहीं है। जो Public places हैं उन्हें हम indefinitely टाइम के लिए ऑक्यूपाई नहीं कर सकते, यानी कि हम ऐसा नहीं है कि देखिए एक दो दिन के लिए हमारे इंडिया में ये आम बात है कि प्रोटेस्ट हमारे इंडिया में चलते रहते हैं और जो हमेशा कोई भी हम अगर बात करें प्रोटेस्ट की हमेशा ही ऐसा होता आया है, बट इतने लंबे समय तक, क्योंकि जो प्रोटेस्ट चला था पूरे चार महीने तक, तो हम इतने लंबे समय तक Public places को इस तरीके से जो ऑक्यूपाई नहीं कर सकते हैं। और साथ में supreme court ने ये भी कहा है कि जो आपका पीसफुल प्रोटेस्ट है यानी कि शांतिप्रिय प्रोटेस्ट है, आपका एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, बट जो आपके ये राइट्स हैं ये भी आपके एब्सोल्यूट नहीं है, यानी कि इसके ऊपर क्या लगती हैं कुछ रिस्ट्रिक्शंस लागू होती हैं। जैसे कि मैंने आपको याद होगा एक वीडियो बनाई थी जिसमें कि आपको बताया था वुमेन्स हैव लेग्स कैंपेन के बारे में। उसमें मैंने आपको बताया था कि आपके पास फ्रीडम है, आप कोई भी कपड़ा पहन सकते हो, बट वहाँ पे एक लड़के ने कमेंट किया था कि नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते, अगर आप बिकनी पहन के कॉर्पोरेट ऑफिस जाओगे तो वो आपको वहाँ से बाहर निकाल देंगे। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि कोई भी राइट होती है, अगर हम बोलने की राइट बात करें, कपड़े पहनने की राइट की बात करें, तो वहाँ पर कुछ ना कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं वो लागू होती हैं। और ऐसा ही इस केस में है। अगर हम राइट टू प्रोटेस्ट की बात करें तो इसमें भी कुछ क्या है, आपको रिस्ट्रिक्शंस लागू होंगी होंगी। और साथ में ये भी कहा कि ये इंटायर रिस्पॉन्सिबिलिटी एडमिनिस्ट्रेशन की to prevent encroachment into public spaces, यानी कि जो प्रशासन है ये उसकी ही जिम्मेदारी बनती है कि जो पब्लिक स्पेसेस हैं उनके ऊपर जो इंक्रोचमेंट करा हुआ है उसे वापस सही करना। क्योंकि इस केस में भी जो supreme Court ने पहले भी इसमें इंटरफेयर किया था फरवरी के टाइम पे, उसने कुछ अपने भेजे थे, बट वहाँ पे भी कोई सोल्यूशन नहीं निकल पाया था। और साथ में supreme Court ने ये भी कहा है कि आपको जो कोर्ट के ऑर्डर का वेट नहीं करना चाहिए, क्योंकि कोर्ट का ऑर्डर अब आया है और जो प्रोटेस्ट काफ़ी टाइम से चल रहे थे, तो आपको ऑर्डर पास करने के लिए कोर्ट की अनुमति लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको अपने ही विवेक पे काम करना चाहिए। और Public places हैं आपको indefinitely ओको नहीं कर सकते। जो प्रोटेस्ट हैं वो कुछ डेजिग्नेटेड एरियाज भी ही होने चाहिए, यानी कि कुछ डेजिग्नेटेड एरियाज होने चाहिए प्रोटेस्ट करने के लिए। डिसेंट मतलब क्या होता है कि अगर आप किस किसी चीज़ से सहमत नहीं हो, उनकी dissent can not be expressed by blocking public places and spaces, यानी कि अगर आप किसी चीज़ से सहमत नहीं हो तो आप ऐसा नहीं है कि Public places या फिर स्पेसेस को ही ब्लॉक कर दो। The court said hoping that it does not come to such a scenario in the future, यानी कि कोर्ट का कहना क्या है कि ये सिनेरियो आगे फ्यूचर में ना आए, क्योंकि अभी भी प्रोटेस्ट चल रहे हैं और हमारे इंडिया में जो एक आम बात है, क्योंकि हम एक डेमोक्रेसी में जीते हैं, तो जो हमारे जो कोई बिल बनता है, जो सरकार है, हम उसके खिलाफ प्रोटेस्ट कर सकते हैं। तो ये प्रोटेस्ट है, बट हम Public places को ऑक्यूपाई जो ऑक्यूपाई है ऐसे नहीं कर सकते, Public places को रोक नहीं सकते। ये भी हमारा एक जो एक इंडियन की जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि देखिए अगर आप Public places को ब्लॉक करते हो तो जो दूसरे डेली कम्यूटर्स हैं उन्हें कितनी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो ये बात आपको ही सोचनी पड़ेगी और हमें भी सोचनी पड़ेगी। तो आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए and subscribe to my channel. Thanks for watching my video. Take care and bye bye.